Hi everyone, welcome back to S N K's kitchen. आज के वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं vegetable fried rice. इसे कैसे बनाते हैं सारा प्रोसेस हम इस वीडियो में देखेंगे, तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखें। तो यहाँ पे हमने एक प्याज ले लिया है, एक टमाटर, थोड़ा सा गाजर, एक कैप्सिकम ले लिया हमने, एक बारीक कटा हुआ आलू, थोड़ा सा लहसुन, एक बाउल के करीब पत्ता गोभी और एक बाउल के करीब हरी मटर, और यहाँ पे लिया हमने कुक्ड राइस। चलिए अब इसे हम फ्राई करने का प्रोसेस देखते हैं। तो कढ़ाई में हमने डाल दिया रिफाइंड ऑयल। ऑयल गर्म हो चुका है, इसमें डाल देंगे हम जीरा, बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे, बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची। इसे एक मिनट तक मीडियम फ्लेम पे हम कुक करेंगे। जब लहसुन थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा उसके बाद इसमें हम प्याज डाल देंगे। प्याज डालने के बाद आपको मीडियम फ्लेम पे इसे कुक करना है। जब प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा उसके बाद हम बाकी के वेजिटेबल्स इसमें डालेंगे। तो यहाँ पे हमने डाल दिया है हरी मटर और एक बारीक कटा हुआ आलू डाल दिया है। इसे दो मिनट तक हम कुक करेंगे। जब आलू और मटर थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा उसके बाद हम इसमें बाकी के वेजिटेबल्स डालेंगे। बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनती है, आप लोग भी इसे ज़रूर बनाइए। इसे हम ढक देंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट बाद इसे ओपन किया हमने तो आलू जो है और मटर दोनों सॉफ्ट हो चुके हैं। ये देखिए, अब इसमें एक चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर और एक बारीक कटा हुआ टमाटर और गाजर। इसे प्रॉपर मिक्स कर देंगे। एक बाउल हमने पत्ता गोभी डाला है। आपको जौन सी भी वेजिटेबल्स पसंद हो आप इसमें डालिए। जितना ज़्यादा आप वेजिटेबल्स डालेंगे आपका fried rice उतना ही टेस्टी बनेगा और हेल्दी भी होगा। तो आप इसमें बीन्स वगैरह भी डाल सकते हैं। एक चम्मच डाला है मैंने यहाँ पे salt. Salt as per taste डालना है आपको। एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच सब्जी मसाला और इसे हम प्रॉपर ऐसे मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम अभी आपको स्लो कर देना है, अदरवाइज़ मसाला जो है वो जलने लगेगा। तो इस तरीके से आपको मिक्स करना है इसे। अभी हम यहाँ पे डालेंगे मैगी मसाला। मैगी मसाला डालने से fried rice का टेस्ट जो है वो काफ़ी अच्छा हो जाता है, तो आप लोग भी मैगी मसाला डालिएगा। इसे भी प्रॉपर हम मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम स्लो रखना है आपको। सारे वेजिटेबल्स जो है वो कुक हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा इसे कुक नहीं करना है आपको। अभी यहाँ पे हम कैप्सिकम डाल देंगे। कैप्सिकम सबसे लास्ट में डालना है आपको। तो इस तरीके से आपको मिक्स कर देना है।
और इसे दो मिनट के लिए हम ढक देंगे। दो मिनट बाद ओपन किया है तो इसमें से काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है और वेजिटेबल्स भी जो है वो काफ़ी अच्छी तरीके से कुक हो चुका है। तो देखिए इस तरीके से आपको कुक कर लेना है पहले वेजिटेबल्स। अब थोड़ा सा हम चाइनीज़ टच देंगे इसमें, थोड़ा सा डालेंगे हम सोया सॉस, थोड़ा सा डालेंगे चिली सॉस। इन सबको मिक्स करेंगे। सॉस डालने के बाद आपको कुक नहीं करना है, वेजिटेबल्स ऑलरेडी कुक हो चुका था, इसके लिए मैंने सोया सॉस लास्ट में डाला है। बस सब कुछ अब प्रॉपर कुक हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे कुक्ड राइस। ये देखिए, राइस डालने के बाद आपको इसे अच्छी तरीके से चलाना है ताकि सॉल्ट और मसाले जो हैं वो राइस में अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाएं। तो है ना बहुत ही सिंपल रेसिपी। तो कभी कुछ ना बनाने का मन करे आपको डिनर लंच, तो आप ये बना करके खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे ऑफिस भी ले जा सकते हैं। ये देखिए, जितना ज़्यादा आप इसमें वेजिटेबल्स डालेंगे ये उतना ही कलरफुल दिखता है और उतना ही ज़्यादा ये हेल्दी होता है। तो ये देखिए बन करके तैयार हो गया है। अब इसे हम सर्व करेंगे। I hope आप लोग को ये रेसिपी पसंद आई। पसंद आई तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें।